दोस्तों, जब भी आप बीमार पड़ते हैं, चाहे वह कब्ज हो, पेट में दर्द हो, सर्दी खांसी बुखार हो, हाथ पैर में दर्द क्यों ना हो, आप बिना सोचे समझे सीधे डॉक्टर के पास चले जाते हैं और डॉक्टर चेकअप करने के बाद आपके हाथों में लंबी चौड़ी लिस्ट थमा देता है और आप बिना सवाल जवाब किए दवाई खरीद कर लाते हैं और उसका सेवन करते हैं। तो आप काउंट कीजिए कि साल भर में कितनी बार भी बीमार पड़ते हैं और हर छोटी सी छोटी बीमारी में आप डॉक्टर के पास चले जाते हैं, चेकअप करवाते हैं और डॉक्टर को पे करते हैं, फिर दवाई दुकान में पे करते हैं। और ये भी ज़ाहिर सी बात है कि आप अकेले घर में नहीं हैं, आपका पूरा परिवार है और वो सब भी वैसा ही करते होंगे। तो ऐसे में पूरे साल भर के हिसाब से जोड़ा जाए तो हज़ारों रुपए खर्च होते होंगे। और दूसरी चीज़ कि आपके घर में इतनी दवाई जमा हो गई होगी कि आप चाहें तो एक छोटी सी दवाई दुकान खोल लो। मेरे कहने का मतलब ये है कि आप जो ये कर रहे हैं ये सही नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि डॉक्टर से इलाज मत करवाओ, दवाई मत खाओ। बात तब गलत होती है जब मामूली सी सर्दी खांसी बुखार में भी डॉक्टर के पास चले जाते हो। इससे भी डॉक्टर आपसे अच्छी खासी फ़ीस वसूल कर लेते हैं। दोस्तों, मैं आपको एक बात बता दूँ कि कोई भी डॉक्टर सच नहीं बताना चाहता। जिसके लिए आप उसके पास गए हो, उसका इलाज आपके किचन में ही मौजूद है, आपके घर में मौजूद है। जी हाँ दोस्तों, आपके घर के किचन में जितने मसाले हैं वो बेवजह नहीं है। हर मसाला कोई ना कोई बीमारी ठीक करने के लिए ही है। इसका विस्तार से वर्णन हमारे Ayurveda की किताब अष्टांग हृदय में की गई है, जो आज से हज़ारों साल पहले महर्षि वाग्भट जी ने लिखे थे। अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान दो तो आप घर पर ही अपनी कई बीमारियों को जड़ से खत्म कर सकते हो, वो भी बिना डॉक्टर के पास गए हुए। आप खुद का डॉक्टर बनिए, Ayurveda का थोड़ा नॉलेज रखिए, तो आपको कभी भी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आज मैं आपको एक ऐसे बहुत ही पावरफुल घरेलू उपाय के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो घर के किचन में मौजूद आयुर्वेदिक चीजों से बनी है, जिसका इस्तेमाल करके आप अपने शरीर की कई सारी बीमारियों को जड़ से खत्म कर सकते हो। दोस्तों, ये तो आपको पता ही है कि शरीर में 80% बीमारियाँ पेट से शुरू होती है। पेट ही है जो इतनी बीमारियों की जननी है। सिर्फ अगर हम पेट को ही हेल्दी रख लें तो आपके बाकी सारे ऑर्गन, सारे अंदरूनी अंग आप ही आप हेल्दी हो जाएँगे। आज पाँच में से चार लोगों को पेट से जुड़ी कोई ना कोई समस्या है, जैसे अपच, गैस, कब्ज, खाना खाते हैं तो खट्टी डकार आ जाती है, digestion में प्रॉब्लम है, और यही digestion प्रॉपर नहीं होने से शरीर में बहुत सी बीमारियाँ पैदा हो जाती है। उनमें से एक बीमारी है दोस्तों motapa, ओबेसिटी। और ये motapa अपने पीछे कई सारी सी बीमारियों को लेकर आता है। डायबिटीज, हाई बीपी, इस तरह की बीमारियाँ motapa से ही शुरू होती है। इसके अलावा यूरिक एसिड, गठिया, कमजोरी, शरीर में होने वाले दर्द, जोड़ों का दर्द, पीठ दर्द, चेहरे पे आने वाले समय से पहले झुर्रियां यानी बुढ़ापा, शरीर में खून की कमी, बालों के झड़ने की समस्या, ये सारी समस्याएँ पेट से इसलिए जुड़ी हुई है कि जो कुछ भी आप खाते हो उसका तो digestion हो जाता है, लेकिन प्रॉपर तरीके से उस खाए हुए खाने का, उस फ़ूड का पूरा पौष्टिक तत्व आपके शरीर में नहीं लग पाता है। इस वजह से इस तरह की समस्याएँ पैदा होने लगती है। तो आज हम आपको एक बेहतरीन होम रेमेडी के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसका इस्तेमाल करके आप पेट से रिलेटेड लगभग सारे बीमारियों को जड़ से खत्म कर सकते हो। इसके अलावा जिनका भी मोटापा बढ़ा हुआ है, उनके लिए भी ये बहुत ही खास रेमेडी है। भले ही कितनी भी सालों पुराना मोटापा हो, लेकिन इस रेमेडी का आप सेवन करोगे तो आपका मोटापा धीरे धीरे कम होता हुआ दिखेगा। ये रेमेडी दोस्तों आपके मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है, खाए हुए खाने का अच्छे से डाइजेस्ट करता है, उसका पूरा पौष्टिक तत्व आपके शरीर को मिलता है। हम इस रेमेडी में दोस्तों इस्तेमाल करने वाले हैं अजवाइन, जीरा, सौंफ और काला नमक का चूर्ण जो आपके किचन में मौजूद है। चलिए जानते हैं इसका सेवन कैसे कर रहे हैं, उससे क्या क्या और फायदे मिलते हैं। दोस्तों इस घरेलू उपाय को बनाने के लिए आपको क्या क्या चाहिए, जरा ध्यान से देखिए। आपको चाहिए होगा दो चम्मच अजवाइन, दो चम्मच जीरा। यहाँ पे मैं दो दो चम्मच ले रहा हूँ, आप चाहें तो क्वांटिटी इसके अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं। अजवाइन और जीरा दो दो चम्मच लेने हैं और तवे पर हल्का सा भून लेना है। भूनना इसलिए है ताकि इसका जो मॉइस्चर है, इसमें जो नमी है वो निकल जाए। भूनने के बाद इसमें मिलाना है आपको दो चम्मच बड़ी सौंफ और सौंफ को मिलाकर इसका चूर्ण बना लेना है। हम आम दस्ते में कूट लीजिए, उसका चूर्ण बना लीजिए, या फिर आप ग्राइंड करके इसका चूर्ण बना सकते हो। इसका सेवन आपको सुबह खाली पेट करना है और दूसरी बार आपको दोपहर के खाना खाने के आधे घंटे पहले करना है। सुबह खाली पेट इस चूर्ण का एक चम्मच एक गिलास गुनगुने पानी में डालिए और उसमें डाल दीजिए स्वाद अनुसार काला नमक। जी हाँ, स्वाद अनुसार काला नमक डालकर मिलाकर चाहे तो आप इसमें आधा नींबू निचोड़ सकते हैं। और इसका सेवन आपको सुबह खाली पेट बगैर ब्रश किए बगैर कुल्ला किए करना है। जी हाँ, जो मुंह का सलाइवा है वो भी आपके पेट के अंदर जाना चाहिए। दूसरा दफा सेवन आपको करना है दोपहर के खाना खाने के आधे घंटे पहले। इसी तरह एक गिलास गुनगुने पानी में इस पाउडर का एक चम्मच और स्वाद अनुसार काला नमक, और चाहें तो इसमें नींबू निचोड़ कर इसे पी लीजिए। दिन में दो बार इसका सेवन कीजिए। इसका सेवन आपको रात को नहीं करना है, सिर्फ आपको सुबह खाली पेट और दोपहर को खाना खाने के आधे घंटे पहले लेना है। आप चाहें तो शाम को चार से पाँच बजे के बीच भी इसका सेवन कर सकते हैं। चलिए देखते हैं अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको क्या-क्या फायदे मिलते हैं। दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया कि शरीर को स्वस्थ रखने के लिए पेट का साफ होना बहुत ही जरूरी है। जिनका digestion ठीक नहीं रहता उनका पूरा दिन खराब जाता है, मन चिड़चिड़ा रहता है। शरीर की जितनी भी बीमारी होती है वो सब खराब digestion यानी कि कब्ज से होता है। इसलिए digestion का सही होना बहुत ही जरूरी है। एक हिसाब से देखा जाए तो ये जो कब्ज है ये कोई भयंकर बीमारी नहीं है, बशर्ते आप अपने शरीर पर ध्यान दें और अपने डेली रूटीन में खाई जाने वाली चीज़ों पर ध्यान दें। सही समय पर सोने और सही समय पर जागने पर ध्यान दें।
शरीर की जरूरतों के हिसाब से खाना खाएं, जरूरत से ज़्यादा ना खाएं। अगर आप इन नियमों का पालन करते हैं तो आपका digestion, आपका पेट हमेशा स्वस्थ रहेगा। इसके अलावा अगर आप इस रेमेडी को फॉलो कर रहे हैं और पेट से संबंधित कोई बीमारी है, कोई समस्या है, तो दोपहर के खाने में और रात के खाने में आपको कच्ची चीज़ों का ज़्यादा सेवन करना है। कच्ची चीज़ें जैसे कि कच्चा टमाटर, कच्चा प्याज, खीरा, गाजर, ककड़ी, मूली, बीटरूट, इस तरह की चीज़ों का आपको सेवन करना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करना होगा। आपको कभी भी पेट से संबंधित कोई बीमारी नहीं होगी। इसके अलावा अगर आप अपने बढ़ते वजन को कम करना चाहते हैं तो ये घरेलू उपाय रामबाण है। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि कब्ज की वजह से शरीर में कई सारी बीमारी होती है, उनमें से एक है मोटापा। जी हाँ, पूरे दुनिया में आधे से ज़्यादा लोग मोटापे के शिकार हैं। इस मोटापे को कम करने के लिए भी डॉक्टर से सलाह लेते हैं और उनमें भी आप अच्छे खासे पैसे खर्च कर देते हैं, जबकि यह पूरी तरह आपके हाथ में है मोटापा कम करना। जी हाँ, शरीर में मोटापा गलत रूटीन के कारण होता है। बाहर का मसालेदार खाना, जंक फूड, शराब, सिगरेट, स्ट्रेस की वजह से होता है। इसके लिए आपको इन सभी गलत चीज़ों को छोड़ना होगा। आपको ज़्यादा कैलोरी इंटेक नहीं करना है, यानी कि जंक फूड, शराब का सेवन नहीं करना है, कोल्ड ड्रिंक, सॉफ्ट ड्रिंक का सेवन नहीं करना है, तली भुनी चीज़ें नहीं खानी है, ऑयली डीप फ्राई चीज़ें नहीं खानी है, साथ ही साथ डब्बा बंद खाना नहीं खाना है। हाँ, अगर आपको स्वीट पसंद है, रसगुल्ले पसंद है, गुलाब जामुन पसंद है तो इसे अवॉइड मत करो, इसे आप सुबह खाओ। सुबह नाश्ते में आपको जो मन पड़े वो खा लो, लेकिन सुबह खा लो। इसके अलावा जो चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा पसंद है, जिसके बिना आप नहीं रह सकते हो, आप बहुत ज़्यादा टेम्प्ट हो जाते हो, तो आप सुबह के समय में खाना। जैसे कि कई लोगों को स्वीट खाने का मन करता है, गुलाब जामुन खाने का मन होता है, समोसे खाने का मन होते हैं, तो कभी-कभी आप इसका सेवन कर सकते हो। अगर कभी-कभी इसका सेवन भी कर रहे हो तो सुबह के समय करना, ताकि इसका digestion अच्छे से हो जाए। शाम को कभी भी इन चीज़ों का सेवन मत करना, नहीं तो मोटापा और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा और मोटापा के अलावा और भी बीमारियां भी बढ़ेगी। इसके साथ ही दोनों टाइम इस चूर्ण का सेवन कीजिए और फिजिकल एक्टिविटी रखिए, आपका वजन यकीनन कम होगा। इसके अलावा इस चूर्ण का सेवन डायबिटीज वाले भी कर सकते हैं, उनका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहेगा। जिनका हाई बीपी है वे भी इसका सेवन कर सकते हैं, थायराइड है वे भी इसका सेवन कर सकते हैं, उनको फायदा मिलेगा। साथ ही साथ इस बात का ध्यान रखिए कि इसका सेवन गर्भवती महिलाओं को नहीं करना है, दूध पिलाने वाली माताएं इसका सेवन कर सकती है। अगर आप मोटापा कम करने के लिए इस चूर्ण का सेवन करना चाहते हो तो आप पूरे दिन हल्का गर्म पानी पीना, ठंडा पानी, नॉर्मल पानी पीना छोड़ दो। पूरे दिन आपको हल्का गर्म पानी पीना है, इससे आपका वजन और भी तेजी से कम होगा। तो इस चूर्ण का सेवन कीजिए और स्वस्थ रहिए। वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो शेयर करना और ज़्यादा से जरूर वीडियो को लाइक करते हुए जाना। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।